यह खबर है सहर गंगापूर सिटी से सहर स्थीद एक रैडिमेट शॉप में सेधमारी का मामला सामने आया है रविवार रात चोर कोतवाली थाने के ठीक सामने स्थीद एक रैडिमेट शॉप से नकदी वा हजारों रुपे कीमत के रैडिमेट कपड़े चोरी कर ले गए ऐसे में लोगों उनमें दुकान वा प्रतिश ठान की सुरक्षा को लेकर चिंताब बढ़ गई है दुकान मालिक सुमवार सुभा जब दुकान पहुँचे तो गल्ला खुला व कपड़े बीखरे मिले जिस पर उन्होंने तुरंत कोतवाली पुलिस को सुचना दी उस पर पुलिस ने पहुँश कर मौका मुआयना किया पिडित आनंद अगरवाल ने बताया कि उनकी कोतवाली थाने के सामने रेडिमेट शॉप है वरोजाना की तरह रविवार रात करीब उने नौ बजे दुकान बंद कर घर गए थे इसके बाद सोमवार सुभा दुकान खोलने पर देखा कि रेंक में से कपड़े गायब होने के साथ ही बिखरे मिले वहीं गल्ले में रखे 30,000 रुपे भी गायब मिले चोरों ने दुकान के पिछबाडे में लगी लोहे की चद्दरों को खटा कर दुकान में प्रवेश किया था इस पर उन्होंने पुलिस को सुचना दी पुलिस मामले के जाच कर रही है